कुमार गौरव, विपक्ष अब ये कहने लगा है कि क्या विपक्ष इतनी भी मांग नहीं कर सकता कि किसी मुद्दे पर निष्पक्ष जांच हो? क्या सरकार इसके लिए भी तैयार नहीं हो सकती?
देखिए विपनेस, बिल्कुल विपक्ष की अपनी मांग है और सरकार की लाइन तय है। सरकार की लाइन पहले से ये तय है कि अदानी और मोदी को पहले से ही विपक्ष जोड़ती रही है और इसलिए इस तरह के जब मसले आते हैं तो जाहिर तौर पे इस पर जिस भी तरह की चर्चा जेपीसी की मांग हो या सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड प्रोब की मांग हो, कहीं ना कहीं विपक्ष का ये प्री कंसीव्ड एक मामला है। मन में ये बात है कि लगातार इसके बहाने प्रधानमंत्री मोदी को वो निशाना बनाएंगे और सरकार ऐसा नहीं चाहती है। देखिए, जाहिर तौर पे जो अपोजिशन की तरफ से ये बताया गया और जो जो फैक्ट है, जो एसबीआई और एलआईसी की तरफ से आया कि छत्तीस हज़ार करोड़ एलआईसी का और तमाम बैंकों का मिला के अस्सी हज़ार करोड़ रुपया इन्वेस्टेड है अदानी ग्रुप के जो कंपनीज है उसमें, और उसके बाद हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई और लगातार पूरा मामला जो है वो ख़राब होता गया। आर्थिक मोर्चे पे अगर देखें तो लगातार झटका पे झटका अदानी को लगता रहा है। इस बीच आपको याद होगा कि आरएसएस दो दिन पहले यानी शनिवार को अदानी के समर्थन में खुलकर आया था और उसने ये पूरे मामले की तह तक जाने की बात कही थी और उस, उसके रिसर्च में ये बातें थी कि अदानी के खिलाफ 2016-17 से ही जब ऑस्ट्रेलिया में उन्हें कोल प्लांट का ठेका मिला था, उस वक्त से ही तमाम वामपंथी लॉबी और देश और विदेश के कुछ बड़े व्यापारी लग गए थे और इसके लिए बाज़ाब्ता फंड रेजिंग हुई एक एनजीओ के माध्यम से। उस एनजीओ को विदेश के भी लोगों ने धन दिया और उसके कुछ लोग इंडिया में भी हैं और वो तमाम लगातार अदानी के क्रियाकलापों पे पहले से ही 2016-17 से ही सवाल उठाते रहे हैं। उसके बाद हिंडनबर्ग की रिपोर्ट भी उसी साजिश का एक हिस्सा है। आरएसएस को कम से कम ऐसा लगता है और उसने अपने मुखपत्र ऑर्गेनाइजर में ये तमाम चीज़ें लिखी है। तो ऐसी स्थिति में जब संघ जो मेन है, एक तरह से जड़ कह सकते हैं बीजेपी की, पेरेंट ग्रुप कह सकते हैं, वो अगर अदानी के साथ खड़ा हुआ है और विपक्ष की विपक्ष को ही कटघरे में खड़ा कर रहा है, ऐसे में आप ये उम्मीद नहीं कर सकते कि सरकार संसद में जो विपक्ष की मांग है उसको मानेगी। हाँ, जनता का पैसा इनमें इसमें इन्वॉल्व है, क्योंकि इस बैंकों के ग्रुप्स का अस्सी हज़ार करोड़ रुपया इन्वेस्टेड है और छत्तीस हज़ार करोड़ रुपया लगभग एलआईसी का है। लेकिन दोनों ग्रुप्स की तरफ से ये कहा गया है कि उनका बहुत छोटा अमाउंट ऑफ मनी जो है इसमें इन्वॉल्व है और बहुत बड़ा रिस्क नहीं है। इस बीच आपने संसदीय कार्य मंत्री को भी सुना, उन्होंने भी साफ साफ कहा है कि अदानी मामले से सरकार का कोई लेना देना नहीं है, ये एक प्राइवेट कंपनी है, प्राइवेट एंटिटी है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने भी मुंबई में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि एफपीओ आते हैं जाते रहते हैं, वो कभी और आर्थिक स्थितियां कई बार ऊपर नीचे होती रहती है, इससे देश की अर्थव्यवस्था पे कोई खतरा नहीं है, ना ही आम आदमी को कोई मुसीबत है।
तीसरी जो मुख्य बात है, जब विपक्ष सरकार को सदन में घेरेगी, चूंकि विपक्ष का ये आरोप है कि रूल 267 और तमाम जो संसद के रूल्स हैं उसके मुताबिक जब वो आ, सरकार से ये मांग कर रही है, स्पीकर और राज्यसभा के चेयरमैन से ये मांग कर रहे हैं कि इस मुद्दे पे, चूंकि ये महत्वपूर्ण मुद्दा है, आम आदमी का पैसा डूबता जा रहा है और आगे हो सकता है कि आम आदमी के पैसे पूरी तरह से डूब जाएं और काफ़ी मुश्किल आ जाए आम लोगों के लिए जिनका पैसा एल आई सी और एस बी आई समेत तमाम बैंकों में है, उसको आप अलाउ नहीं कर रहे हैं चर्चा के लिए।
जी।
ये अनडेमोक्रेटिक है, ये नियम कानून के खिलाफ है, लोकतांत्रिक व्यवस्था में ये नहीं होना चाहिए। लेकिन जाहिर तौर पे जिस तरह सरकार की मंशा साफ-साफ दिखती है कि वो इस मुद्दे पे बिल्कुल चर्चा नहीं चाहती, क्योंकि उसका, उसकी सीधी लाइन है, दो लाइनें हैं। पहला कि ये बाहर का मामला है, इससे सरकार का कोई लेना देना नहीं। दूसरा आरएसएस की एक जो लाइन आई कि इसमें तमाम वामपंथी सोच विचारधारा के लोगों की साजिश है जो 2016-17 से शुरू हुई थी। तो ये दो लाइन सरकार की तय है। तीसरी जो लाइन है जिसके तहत विपक्ष अपनी बात मांग कर रहा है कि जेपीसी और सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड प्रोब करे, वहीं सरकार की अपनी लाइन है। और संसद में, लोकसभा में, खासकर लोकसभा स्पीकर ओम बिरला भी ये कह चुके हैं कि देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति के भाषण पे, के संबोधन पे धन्यवाद प्रस्ताव होना है।
जी।
संसद का सत्र तेरह तारीख तक, फर्स्ट पार्ट जो है बजट का तेरह तक चलना है, जबकि पहले ही विपक्ष और सत्ता पक्ष एग्री कर चुका है कि दस फरवरी को धन्यवाद प्रस्ताव के साथ ही संसद के इस फर्स्ट पार्ट को सत्रावसान किया जाएगा, दूसरा पार्ट फिर बाद में शुरू होगा। तो समय भी काफ़ी कम है। तो ऐसे में सरकार हमलावर ये कहकर हुई कि संसद में, संसद में और उसके बाहर पहले भी राष्ट्रपति का अपमान कांग्रेस पार्टी करते रही है और इस मुद्दे पर चर्चा वो राष्ट्रपति के धन्यवाद ज्ञापन पे वो चर्चा भी नहीं करके महिला आदिवासी राष्ट्रपति का अपमान कर रही है। इससे पहले भी इस तरह के कांग्रेस पार्टी की तरफ से वाक्य आए थे और सरकार उस पर काफ़ी एग्रेसिव हुई थी।
जी बिल्कुल।
तो कुल मिलाकर जो पूरी जो दो तीन लाइनें जो तय है, सरकार का इससे कोई लेना देना नहीं, वाम, वामपंथी विचारधारा सोच की ये साजिश है और महिला राष्ट्रपति, आदिवासी राष्ट्रपति का अपमान।
हम्म। और कांग्रेस ने भी हर रोज अपने तीन सवाल तैयार कर लिए हैं सरकार को घेरने के लिए, वो जवाब चाहते हैं। एक तो ये कि चर्चा की कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही, दूसरा ये कि जांच को लेकर कोई सहमति बनती हुई नजर नहीं आ रही है। तो कुल मिलाकर ये है कि पहले दिन नौ मिनट काम हुआ तकरीबन, दूसरे दिन बारह मिनट काम हुआ, ये संसद में काम हो रहा है। आज भी कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.